हेलो बच्चों, बच्चों अब हम क्वेश्चन करेंगे 7.6 का क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन है कि Nandini's house is nine point, uh, nine by ten kilometre from her school. She walked some distance then took a bus for one by two kilometre, okay, to reach the school. Okay, how far did she walk? अब इसको डायग्राम से समझते हैं कि नंदिनी का ये घर है हमारे पास, देखो ये नंदिनी है एंड उसका ये यहाँ पे घर है। ओके, ये नंदिनी का हाउस हो गया। अब इसके मान लेते हैं कि यहाँ पे इसका क्या पड़ता है, स्कूल। ओके, अब यहाँ से जो स्कूल का डिस्टेंस है वो हमें क्या बताया गया है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस जो है टोटल में ये है हमारे पास नाइन बाय टेन किलोमीटर, यही हो गया टोटल में डिस्टेंस आ गया। देन वो कहती है कि जब वो सुबह स्कूल के लिए निकलती है तो वो कुछ डिस्टेंस मान लो पैदल चलती है, वॉक करके चलती है। तो मान लेते हैं कि पैदल चल के आ, आ, समझ लो यहाँ पे आ गई। ओके, ये डिस्टेंस उसने कैसे किया कवर, वॉक करके, पैदल चल के घर से, ठीक है। एंड क्या हुआ उसके बाद उसने आगे वन बाय टू किलोमीटर के लिए बस पकड़ ली, यानी कि यहाँ से आगे उसने बस पकड़ी है वन बाय टू किलोमीटर के लिए, और उस बस ने इसको कहाँ पे पहुँचा दिया, स्कूल में। स्कूल में पहुँच गई। तो हमसे क्या पूछा जा रहा है कि ये जो डिस्टेंस है वॉक करके ये कितना है, यानी ये जो कितना डिस्टेंस उसने वॉक किया है। तो सिंपल सी चीज़ है, टोटल अगर डिस्टेंस इतना है उसमें से ये चीज़ मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा तो क्या मिलेगा, यही तो मिलेगा। सीधी सी बात, कैसे देखो नाइन बाय टेन जो है वो किसके इक्वल है, इन दोनों को मिला के ही तो इक्वल बना, एक्स किलोमीटर प्लस में वन बाय टू किलोमीटर यही बना। तो अब एक्स की वैल्यू निकालनी है तो क्या करेंगे, इसको इधर ले आएंगे, सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। तो देखो क्या हो जाएगा कि नाइन बाय टेन माइनस में वन अपॉन में two equal to x kilometre हो जाएगा। अब वैल्यू निकाल लेते हैं। अब दोनों के डिनोमिनेटर तो सेम नहीं है, क्या करेंगे, बना लेंगे। कैसे बनेंगे, देखो टेन को तो टू नहीं कर सकते, टू को टेन कर सकते हैं यहाँ पे, तो ये तो एज इट इज रहेगा। टू को टेन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, फाइव से मल्टीप्लाई, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी करना पड़ेगा फाइव से, ये हो गया। देन देखो नाइन अपॉन में टेन माइनस में फाइव अपॉन में टेन, दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए। तो सिंपल सी चीज़, अब तो और इजी हो जाएगा, टेन ये नाइन माइनस में five which is equal to four upon में टेन। तो यहाँ से कितना डिस्टेंस हो गया ये जो उसने वॉक करके कवर किया, फोर अपॉन में टेन।
इसको आप चाहे तो टू अपॉन में फाइव भी लिख सकते हो, आपके ऊपर है, बट फोर अपॉन में टेन तो किया है, ठीक है। ये हो गया आपके पास एक्सरसाइज 7.6 का, तो इसको आप टू अपॉन में मैं लिख देता हूँ फिर भी, क्योंकि हो सकता है मैडम नंबर ना काट ले, तो टू अपॉन में फाइव लिख दिया मैंने, ये लिख लेना, और टू अपॉन में फाइव दोनों लिख दिया मैंने। तो जल्दी से करेंगे क्वेश्चन नंबर एट को, बट टॉपिक रिवाइज करके आना, तभी क्वेश्चन को अच्छे से कर पाएंगे। ओके, चलते हैं, जल्दी मिलेंगे, थैंक यू।